सो हलो फ्रेंस वेलकम टू माई यूटूब चैनल मैं सिवाम आप देख रहे हैं विंडो क्लासेस कैसे आप लोग आई होप आप लोग अच्छा होंगे आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे समान्य ग्यान के टाप मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेस्चेन अंसर जो विगत व आप लोगों ने बहुत सारा प्यार दिया उसमें बहुत सारे लोगों ने आट दस में नौग किए हैं ठीक है हर क्वेस्चन के लिए आपको 5 सेकंड का समय लगेगा विदिन 572 आपको आश्ट टिक करना हैं और हर कॵेस्चन में आपको फैक्ट के सांट डिसक्डेंगे तो राइट आंसर टिक करेंगे समय शुरू होता है अब राइट आपसन रहेगा बी अकबर के दर्बार में थे डारेक्टी यहां से एक क्विश्चन बनता है कि तान सेंग के गुरू का क्या नाम था तो आपको याद रखना है गुरू का नाम सुफी संद मुहम्मद गौस थे बढ़ते हैं नेक्स क्विश्चन के तरफ यह रहा आपके मुबाइल स्किन पर विश्चो का सबसे बड़ा लिखित एवं सार्वधिक व्यापक सविधान किस देश का है कौन से देश का है यह आपको पताना है यह रहा आपको आप्शन भारत का ब्रिटेन का कनाड़ा का दक्षिन अपरिका का समय शुरू होता है अब राइट आप्शन रहेगा ए भारत व्याख्या देखिए सविधान को बनाने में दो साल ग्यारा महिने अठारा दिन का समय लगा डारेक्ट यहां से क्विश्चन भी बनते हैं और सविधान दिवस हर साल 26 नॉम्बर को मनाया जाता है ठीक है बढ़ते हैं नेस्ट क्विश्चन में इससे पहले चैनल को अभी तक सब्क्राइब ने किया है तो डेफिनेटी चैनल को सब्क्राइब करें और बगल में जो बेल आइकन है उसे जरूर हिट करें अगर आप आप आनलाइन क्विश्चन लगाना चाते हैं तो हमारे वेबसाइट विजिट करें www.indyagkcloss.com निचे description मिलेगा वहाँ से आप डायकली जा सकते हैं वहाँ पे different topic पे advanced level का question मिलेगा आपको वहाँ से आप quiz लगा के अपना timing चेक कर सकते हैं तो next question ये रहा आपके mobile skin पे विश्व प्रसित खारे जल की जिल सांभर किस राज्य में इस्तित है अभी आप previous NTPC का exam देखेंगे तो ये सभी question आपको देखने को मिलेगा ये रहा आपका option आंद्रप्रदिस है गुजरात है राजिस्थान है महराष्ट है बहुत ही अच्छा question है अपना right answer टिक करें समय कम लगेगा तो वीडियो को पॉस्ट कर सकते है समय सुरू हता है अब right answer रहेगा C राजिस्थान इसके बारे में जान लीजे जैपुन नगर समिप यहाँ लवन जिल खारे जिल के नाम से प्रसीद है इसे लवन जिल भी बोला जाता है ठीक है बढ़ते है next question के तरफ ये रहा आपके mobile skin पे अभी तक आप अच्छा खेल रहे है आगे भी अच्छ पादक कौन है कौन है आपको बताना है यहाँ पे चार आप्सन दिये हुए है अपना right answer टिक करें समय शुरू होता है अब right option रहेगा fourth पतान्जली इसके बारे में जाल लिजे योग प्रति पादक महरसी पतान्जली ये पूर्श्य मित्र सुम के कुल गुरू और पुरोही थे डारेक्टली यहाँ से भी question बनते है ठीक है बढ़ते है next question के तरफ वीडियो अच्छी लग रही तो एक like जरूर करें और वीडियो को आपके फ्रेंड और study group में जरूर सेयर करें यह रहा आपके mobile skin पे सिंदू सब्यत्य की घर किस से बनाये जाते थे इससे संबंदित question हमने previous वीडियो में भी किये थे अगर नहीं देखा तो उपर i button में link मिल जाएगा वहां से जाकर डारेक्टी देख सकते है यह रहा आपका option इटो से बांच से लकड़ी से पत्थर से किस से बनाये जाते थे यह आपको बताना है समय शुरू होता है अब right option रहेगा ए इटो से बनाये जाते थे यहां पर पक्की इटो का इस्तिमाल किया जाता है एक question और आता है previous वीडियो में मैंने discuss किया है इस नानागार कहां पाया गया है तो मोहन जोदरों में पाया गया है यह आपको याद रखना है ठीक है बढ़ते है next question के तरफ यह रहा आपके mobile skin पे भगवान महावीर का प्रथम सिस्थ से कौन था कौन था यह आपको बताना है यह रहा आपके पास option कि समय शुरू होता है अब राइट आपसन रहेगा बी जामिल इसके बारे में जान लीजे महावीर का जन्मा पांच सुन इन्यानवी इसा पूर्वा वैसाली के निकट कुंड ग्राम में हुआ था यहां से डायक्टी क्वेस्चन बनता है तो यह आपको याद रखना है ठीक है बढ़ते है next question के तरफ साथवे नंबर के question यह रहा आपके mobile skin पे भारत में पहली बार जन्गन्ना किसके कारेकाल में संपन हुई थी किसके कारेकाल में हुआ था यह आपको बताना है यहां पर आपसन दिये हुए है right answer टिक करें समय सुरू होता है अब right answer रहेगा c लाड मेयो के कारेकाल में व्याख्या देखते है अभी तक 15 बार जन्गन्ना हो चुकी है फर्स्ट टाइम 1872 में लाड मेयो के कारेकाल में संपन हुआ था हर 10 साल में जन्गन्ना होती है ठीक है तो आपको याद रखना है बढ़ते है next question के तरफ यह रहा आपके mobile skin पे मोडेरा का सुर्य मंदिर की स्राज्य में इस्तित है most important temple है यह आपको याद रखना है ठीक है यहाँ पर आपसन दिये हुए है अपना right answer टिक करेंगे बंगाल में है गुजरात में है उडिसा में है बिहार में है बहुत ही अच्छा question है अपना right answer टिक करें समय सुरू ह होता है अब right answer रहेगा बी गुजरात में इस्तित है र्याख्य देखते हैं यह मंदिर गुजरात में इस्तित है एक हजार चप्वीश इस्वी में सुर्य वंसी सुलंकी भीम देव प्रथम ने इस मंदिर को बनवाया था डारेक्टली पूछ ले जाता है कि यह मंदिर का निर्मान किस राजय ने कराया था तो आपको याद रखना है ठीक है बढ़ते हैं next question के तरफ यह रहा आपके mobile skin पे एक देश अंतर को पार करने में दो इस्थानों के इस्थानी समय के बिच क्या अंतर होते हैं कितना अंतर ह होता है आपको बताना है यह question बहुत बार repeat हो क्यूंक हर एक्जाम में question देखने को मिला है चार मिनाट दो मिनाट जिरो मिनाट आठ मिनाट कितना कंतर होता है यह आपको बताना है समय सुरू होता है अब राइट आपसर रहेगा ए चार मिनाट का अंतर रहता है व्याख्या इसके बारे में जान लीजे इंग्लेंड के लंदन से ग्रीन वीच रेखा गुजरती है प्रिथ्वी को एक बार पूरा करने में 24 घंटे का समय लगता है ठीक है बढ़ते हैं next question के तरफ और आज का अंति आपसर दिये हुए हैं मौर्यवंस सुंग वंस गुप्त वंस और कुसान वंस समय सुरू होता है अब राइट अपसर रहेगा ए मौर्यवंस ने सासन किया इसके बारे में जान लीजे चंद रगुप्त मौर्यवंस ने घंटानन को प्राजित करके मौर्यवंस की स्थापना की यहां से डारेक्टी question बनते हैं ठीक है तो आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो के रिकारडिंग कोई भी question है या doubt है तो आप हमें comment करें आप हमें social media में फॉलो करके रखें वहां पर मैं previous question अपलोड करते रहता हूं तो मिलते हैं ने इस्टूडियो में जब तक खुश रहे दूसरों को भी खुश रखें जैह